कुल्लु जिला में दीपवली की रात पठाकों से दरजनों जगा जंगलों में आगजनी की घटनाय हुई कुल्लु शहर के साथ सटे मटक शेतर में पठाकों की आग से कई लोगों के बगेचों में भी आग लगने से पेड़ पौधों को भारी नुकसान हुआ है गनेमत रही की रिहाईशी इलाकों में आग से मगानों को नुकसान नहीं पहुँचा है जबकि राइसन, चटेंसरी और सेववाग में दो गोशाला में भी पटाकों की आग से 16 लाख रुपे का नुकसान हुआ है अगनेशमन केंदर कुलू के करमचारी पूरी राग जगा जगा पर जंगलों में आग जनी की घटना को कंट्रोल करते रहे उधर जंगलों में आग बुझाने के लिए अगनेशमन विभाग के करमचारी को खूब मशक्कत करनी पड़ी जिला अगनी शमन अधिकारी कुलू प्रेम सिंग भादवाज ने कहा कि दीपावली की रात कुलू जिला मुख्याले की आसपास आगजनी की घटना के बारा मामले रिपोर्ट हुए है उन्होंने कहा कि आगजनी की घटना में दस जगह पर पटाकों की चिंगारी से जंगलों में आगजनी की घटना हुई है जबकि दो जगह पर गौशालाओं को आग से नुकसान हुआ है उन्होंने खा कि आगजनी से कुलू जिला मुख्याले में दो जगा पर गौशाला जलने से करीब 16 लाख रुपे का नुकसान हुआ है जबकि आगनी शावन विभा के अधिकारियों उन्हें मुस्तैदे दिखाते हुए करोडों रुपे की संपत्ति को बचाया है और आग लिए यह हमारे कल आठ बज़ें से लेकि जो है आज सुब आठ बज़ तक है हुआ कि वारी एक के से और दूसरे केसमें जाना एक एस में दो दो बार चले गए जिसमें शिव बाग का एक गोशाला और आरा मिशिन एक दो मिशिने और थी उसमें आग लगी थी तो उसका नुक्सान जो है तो फंद्रा लाट के लगवक नुक्सान हुआ है और क्रोणों की समध्ति को बिचा गया है दूसरा गोशाला चाटन सेरी के निज़रेक गोशाला में लगी थी इसमें दीस अजार का मुश्ण हुआ है अगर थाइश्टिश्म कुल्लू में तीस कर्मचारी पुरी रात आग से लगते रहे हमारे पास चार फायर वहिकल मुझूद थे जो बिविन आग बर बारी बारी से ले जाते रहे आग से लगते रहे उसमें जो है तकरेवन चार बजे लगर परशेदत कुल्लू के पुड़ा सेंतर में आग लगी थी उसमें जो आठ गाडिया पानी खांकी भी तता जो तीन गंटे जो है लगा तार पोट चलता रहा जो सुभा आठ वजे के क्रीव कापू पाया गया है आग पर बाकी दो गोशाला के अतरिक जो है जंगल में आग लगी थी और लोगों में जो है पूड़ा आज तक का जो पूड़ा करकट था एक जगा रखवा था उसमें जो है आग लगा दी गी जिसे बुजा अभी जो है अभी दस बज़रे है अभी तोड़ा आराम है अभी सारे 30 के 30 करमचारी जो है उरी रात लगातार काम करते रहे हैं